हमारे सनातन धर्म में हमने ये सीखा है कि बुराई का अंत ना बुराई ही होता है। दिन दहाड़े घर में घुस के मारा गया था। उमेश पाल के टाइम पे क्या पुलिसकर्मी नहीं थी? माफिया का आज अंत हुआ है। आज रावण का वध हुआ तो होता है तो आज योगी जी के साथ पूरा उत्तर प्रदेश वासियों खड़ा हुआ है और भाजपा गवर्नमेंट के साथ पूरा उत्तर प्रदेश वासियों खड़ा हुआ है। आप यूपी पुलिस पुलिस को जिस तरह से पंगु बनाए रखा जाता था इससे पहले।
उत्तर प्रदेश में जो घटना हुई है, जिस तरीके से इनकाउंटर पुलिस की मौजूदगी में हुआ है, अब उत्तर प्रदेश सरकार पर और उत्तर प्रदेश पुलिस दोनों पर सवाल उठ रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में अब कोई अब कोई सेफ नहीं है, क्योंकि अगर पुलिस की मौजूदगी में एक अपराधी को मार दिया जाता है तो उत्तर प्रदेश कैसे सेफ है, जिसका दावा yogi adityanath स्वयं करते हैं।
देखिए, बड़े आज बड़ी आश्चर्य की बात है कि सवाल वही लोग उठा रहे हैं जो गुंडइयों, दंगाइयों और माफिया को अपने गोद में बिठा के पाल पोस के बड़ा करते हैं। ये वही लोग सवाल खड़े करते हैं जिन्होंने उनको आज आतिक को माफिया आतिफ बनाने में, आसिफ बनाने में ये जो अपना पूरा पूरा योगदान निभाया, पूरे सरकारी तंत्र को इस्तेमाल किया, अपने राजनीतिक स्वार्थ को पूरी पूरी इस्तेमाल की है, आज वही लोग सवाल खड़े कर रहे हैं। तो या तो आप तब गलत थे या आज गलत हो। तो ये तो सवाल तो कहीं ना कहीं उनके ऊपर खड़ा होता है ना। आप आज जो सवाल खड़ा कर रहे हो, कम से कम आतिफ आतिक को आज आतिक की किस लिए बनाया गया? आपने बनाया, उनको पांच बार विधायक बनाया, सांसद बनाया, आपने पॉलिटिकल स्वार्थ के लिए उनको अपने पार्टी से टिकट टिकट भी दिया, वहाँ पर सांसद पहुँचाए। और बढ़िया, और मीडिया भी, आपको भी आपको भी मैं ये बख्शूंगा नहीं, आपको भी सवाल खड़ा करूँगा, क्योंकि एक माफिया को, माफिया माना, माफिया को आज नेताजी सुभाष चंद्र बोस बना के दिए बैठे हुए हैं आप लोग मीडिया वाले। आप लोग सुबह शाम क्या है, एक माफिया है, माफिया माफिया का आज अंत हुआ है, आज रावण का वध हुआ तो होता है, तो अगर गोली उसको लगता है तो दर्द कहीं दूसरी जगह क्यों आता है? गोली उसको लगी है तो दर्द भी उसी को होना चाहिए। नहीं, आज गोली लगी है भले ही उनको, दर्द किसी और जगह से आ रही है, ऐसा क्यों? अगर कोई दंगाइयों का, हाँ, लेकिन बात इस जगह पे, इस जगह पे भी उनको भी, उनको भी आज समझना चाहिए, यूपी वासी को भी समझना चाहिए कि किसने आज उनको पाल पोस के बड़ा किया है और उनको आज एक माफिया बनाने में अपना पूर्ण सहयोग दिया है। तो उनसे, उनसे पहले सवाल किया जाना चाहिए कि किस वजह से आज उन्होंने ये, आ, आज एक चीज़ बताइए, आज आप सारे मीडिया वाले बोल रहे हैं यहाँ पुलिसकर्मी थी, पुलिसकर्मी थी, क्या पाल का जब दिन दहाड़े घर में घुस के मारा गया था उमेश पाल के टाइम पे, क्या पुलिसकर्मी नहीं थी? उसमें भी तो पुलिसकर्मी थी, तो तब क्यों नहीं सवाल खड़ा किया गया कि पुलिसकर्मी रहते हुए क्यों क्यों वहाँ पे घुस के दिन दहाड़े मारा गया? आज रोना
लेकिन सवाल ये है कि आप, ठीक है, आप उमेश पाल की हत्या की बात कर रहे हैं, जिक्र उसका कर रहे हैं, लेकिन जब सुरक्षा मौजूद है, जब एक घेरा बनाया गया हुआ ऑलरेडी जो है उसके ऊपर खतरा बताया गया है, खुद अतीक इस बात को कह रहा है कि हमें मार दिया जाएगा, अफसर हमको खुद बताए हैं, तो ऐसे में जब ये घटनाएं होती हैं तो आपको नहीं लगता कि ये कोई साजिशन की जा रही है, सरकार का भी सहयोग इसको मिल रहा है जिस तरीके से इनकाउंटर हुआ है?
नहीं, ये उल्टा तरफ आपको देखना चाहिए। ये साजिश अगर हुआ है तो सरकार अपने तरफ क्यों, क्यों साजिश रचेगी? ये तो रचने वाले काम कोई दूसरा करेगा ना। शायद पोल पट्टी खुल जाए, ऐसे बहुत सारे बहुत सारे पार्टी है राजनीतिक स्वार्थ के लिए जो इस तरह की की घिनौने काम को अंजाम देता है, इस तरह के घिनौने माफिया को अपने पाल पोस के बड़े करते हैं, शायद शायद ही उनका राज खुल जाएगा बोल के तो इस्तेमाल उन्होंने किया होगा। अगर किसी ने किया है तो ये तो शक का दायरे में वो लोग आते हैं ना कि सरकार आते हैं, तो शक के दायरे में वो लोग आना चाहिए ना।
क्या आपको लगता है कि उत्तर प्रदेश में अगर कोई अपराध अब करेगा तो उसका सीधा, सीधा इनकाउंटर कर दिया जाए? आप इस बात का समर्थन करते हैं?
देखिए, मैं कानून व्यवस्था से ऊपर तो हूँ नहीं, कानून व्यवस्था को हम पूर्ण रूप से मानते हैं और हमारा न्यायपालिका के ऊपर पूर्ण पूर्ण विश्वास है। लेकिन बात यह है, देखिए, एक हमारा सनातन धर्म को मानने वाले हम हैं, बात यह है कि जो हमारे सनातन धर्म में हमने ये सीखा है कि बुराई का अंत ना बुराई ही होता है, चाहे कुछ भी कर लो बुराई का अंत बुराई होता है, किसी भी तरह से बुराई होगा आपके साथ। अगर आप अच्छे काम करोगे तो आपका अंत भी अच्छा ही होगा, तो बुराई करोगे तो अंत बुराई होगा। और, और एक चीज़ बता दूं, जोगी जी का जो बाबा टू मॉडल है, जोगी जी का जो यूपी वाला मॉडल है, उसके सत्यनिष्ठा पर और उसके जो कार्रवाई है उसके ऊपर पूरा यूपी वासी को भरोसा है। इसीलिए आज कंधे से कंधा मिलाकर और हाथ में हाथ पकड़कर आज जोगी जी के साथ पूरा उत्तर प्रदेश वासियों खड़ा हुआ है और भाजपा गवर्नमेंट के साथ पूरा उत्तर प्रदेश वासियों खड़ा हुआ है।
आ, 2024 जीतने के लिए आरोप ये लग रहे हैं अखिलेश यादव सरकार, अखिलेश यादव की तरफ से जो विपक्ष की भूमिका में है, मायावती जो विपक्ष की भूमिका में है कि 2024 का चुनाव जीतना है इसलिए इनकाउंटर किया जा रहा है और एक विशेष वर्ग को टारगेट किया जा रहा है, क्या कहना है?
इससे पहले तो उनकी सरकार थी ना, तो उनके सरकार में फले फूले की हुई है, ये पाल पोस के बढ़ा क्यों किया इनको? इनको तब क्यों नहीं कार्रवाई की गई थी? तब आप टिकट देके इनको आप तब माफिया को सम्मानित दिया जाता था कि अब आपने बहुत अच्छा काम किया, आपने चार गोली मार दी, चार जनता को मार दिया, तो आपको एक सम्मान देते हैं, चलो आपको हम हमारे पार्टी से विधायक बना देते हैं, ये कारनामा करता था। आज अगर वह उसी में लॉ एंड ऑर्डर अगर स्थापित हो रहा है तो ये हमेशा से स्वीकार्य है और यूपी की जनता भली भांति इसको इस चीज़ को देख रहे हैं, तभी यूपी वासी आज जोगी जी के साथ बाबा मॉडल के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हैं, क्योंकि जोगी वासी को ये बाबा मॉडल के ऊपर पूर्ण रूप से विश्वास है। और 2024 से इसका कोई क्या लेना देना है? आप जब यूपी को एक गुंडेराज बना के रखते थे, यूपी को एक लुटेरे के लुटेरे के प्रदेश बना के रखते थे, आज वहाँ पे अगर कोई शांति स्थापित हो रहा है। देखिए, भारतीय जनता पार्टी जब पहली बार आया था, मैं भी एक भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता हूं, तो जब पहली बार वहां पे आया था, भारतीय जनता पार्टी का यही नीति रहा था कि जीरो टॉलरेंस की नीति अपनाया जाएगा। तो जीरो टॉलरेंस की नीति अगर उस दिशा में काम हो रहा है, नहीं नहीं, जीरो टॉलरेंस का नीति मतलब एनकाउंटर नहीं होता है ना।
तो इसके नाम पे इनकाउंटर कर दिया जाएगा, आप कह रहे हैं।
न्यायपालिका के समक्ष पूर्ण रूप से न्यायपालिका का सहयोग लेते हुए उसी तरह काम किया जा रहा है। हाँ, लेकिन अगर कहीं गाड़ी पल, पलटती है, अगर आप ये सिस्टम के आप एक चीज़ बताइए, अगर कुछ दिन पहले जब ये हुआ था, क्या तब उन्होंने गोलीबारी नहीं की थी? पुलिस अपना बचाव में गोलीबारी करेगा ना, पुलिस अपना बचाव नहीं करेगी कि तो सीना ठोक मारते जाओ मारते जाओ, वो भागने का कोशिश कर रहे थे, तब गोलीबारी में हाथापाई में मारा गया। तो ऐसा तो नहीं घर में बैठा के कुर्सी में बैठा के चाय पीते पीते यूपी पुलिस ने ठोक दिया, ऐसा तो हुआ नहीं। उन्होंने भी गोलीबारी की थी और भागने का कोशिश किया था, तब जाके हाथापाई में ये दोनों तरफ से हुआ था, एक सिंगल तरफ से नहीं हुआ था। सिंगल तरफ से जब होता तब सवाल खड़े करने का जगह था, जब सिंगल तरफ से है ही नहीं तब सवाल कैसे खड़ा कर सकते हैं। इनकाउंटर तो एक कानूनी प्रक्रिया है, उसके अंदर या तो आप पुलिस को ओपन छोड़ दो, जीरो टॉलरेंस लेना है तो पुलिस अपनी कार्रवाई भली भांति जानता है, वो आइन के दायरे में कानून के दायरे में रह के वो पूरी अपनी कार्रवाई करने जानती है। लेकिन जो पॉलिटिकल इच्छा शक्ति होती है वो पहले नहीं थी, आज खुले हाथ दे दिया गया है। आप एक चीज़ बताओ, हमारे सरहद में सेना को अगर छोड़ के रखा गया है और राजनीतिक इच्छा शक्ति मजबूत नहीं होगी तो अंदर से घुसपैठिए आते रहेंगे, यहाँ पे टेररिस्ट बमबाजी ये सब आते रहेंगे। अगर आप खुले हैंड छोड़ दोगे तो आप देखिए वहाँ पे एक पंछी भी उड़ के नहीं आ सकता है। उसी तरह आप यूपी पुलिस पुलिस को जिस तरह से पंगु बनाए रखा जाता था इससे पहले, आज उसी पुलिस को उसी पुलिस को खुला हैंड छोड़ दिया गया है। अपने कानून के दायरे में अपना काम भली भांति जानता है और वो कर भी रही है। और इसीलिए यूपी के जनता भली भांति भली भांति इस चीज़ को देख रहे हैं, कहीं विरोध नहीं है। ये तो देखिए, पहले मैंने जैसे ही कहा था कि गोली किसी और को लगी है, दर्द कहीं और हो रहा है, ये सिचुएशन है। तो गोली भले ही उनको लगी है, दर्द किसी और को ही हो रहा है।